हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका STUDY247 में। आज हम लोग मणिपुर के ऊपर जो सवाल एग्जाम में आते हैं उन सब सवाल को कंपाइल करके आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। ये Northeast GK जो हमारा सीरीज चल रहा है उस सीरीज में ये मणिपुर स्टेट को हम कवर कर रहे हैं। तो ये सवाल मणिपुर के जो पब्लिक सर्विस कमीशन है, कंबाइंड एग्जाम है, Group-C Group-D exam है, उन सब के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही साथ जो और भी स्टेट है जहाँ पे नॉर्थ ईस्ट से सवाल पूछे जाते हैं उनके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये अभी जो त्रिपुरा में एग्जाम होने वाले हैं उनके लिए भी ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्ट जो सीरीज़ है इसको पूरा देखना ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इससे पहले मैं बता दूं, अभी तक जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप लोग ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन में क्लिक करके रखिए। जो आने वाले एग्ज़ाम है उन सब के लिए आपको आसानी हो। यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारा कुछ मटेरियल मिल जाएगा वीडियोस के तहत या फिर रिटर्न फॉर्म के तहत। त्रिपुरा के जो एलडीसी एग्ज़ाम है उसके लिए अगर आपको रिटर्न फॉर्म में मटेरियल चाहिए तो मटेरियल आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके नंबर है वहाँ पे नंबर में फ़ोन करके भी आपको मिल जाएगा, आप वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। फर्स्ट जो क्वेश्चन है, who is the first chief minister of Manipur? Manipur के जो पहले चीफ मिनिस्टर वो कौन थे? वो थे option A Mairembam Koireng Singh. Option A is the right answer. When was Manipuri added to the eighth schedule of the constitution? Constitution का जो eighth schedule है जहाँ पे जो लैंग्वेज को ऐड किया जाता है उसमें मणिपुरी को, मणिपुरी लैंग्वेज को कब ऐड किया गया था? वो ऐड किया गया था 1992 में। Which game was introduced by Manipur by to the Europeans? कौन सा गेम जो इंट्रोड्यूस किया गया था यूरोपियन के द्वारा? वो है option C polo. Which one is the classical dance of Manipur? Manipur के जो क्लासिकल डांस है वो कौन सा है इन चारों में से? वो है ऑप्शन ए यानी Raslila. In which year national games was held in Manipur? Manipur में कब नेशनल गेम खेला गया था? वो साल था option C 1997। Who was the commander of 1944 war in Manipur? Manipur में जो वार हुआ था 1944 में उसमें कमांडर कौन थे? वो थे general Slim. Which one is the largest district by area wise in Manipur? Manipur के जो डिस्ट्रिक्ट है उनमें से एरिया वाइज सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? वो है option A Churachandpur. Literacy rate of Manipur according to the year of 2011। 2011 में जो सेंसस हुआ उसके तहत मणिपुर के जो लिटरेसी रेट है वो कितना है? वो है ऑप्शन ए 79.21%।
Which king signed the Treaty of Accession for merging Manipur to India? Manipur को इंडिया के साथ मार्च करने के लिए जो एमओयू साइन किया गया था वो किस राजा के द्वारा किया गया? उस समय राजा कौन थे? वो राजा थे Maharaja Buddhachandra. Which is the largest lake in Manipur state? Manipur में जो लार्जेस्ट लेक है वो कौन सा है? वो है ऑप्शन ए लोकताक लेक। इसको फ्लोटिंग लेक से भी जाना जाता है। Which year the Anglo Manipur war was fought between British and Veer Tikendrajit? Anglo Manipur war हुआ था ब्रिटिश और मणिपुर के जो उस समय जो राजा थे उनके साथ, वीर तिकेंद्रजीत थे उस बैटल में। तो वो बैटल कब क्या हुआ था? वो बैटल हुआ था ऑप्शन बी 1891 को। Who was Manipur chief minister in 1995? 1995 में मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन थे? वो थे option C Rishang Keishing. When was the Manipur University established? Manipur में यूनिवर्सिटी कब एस्टेब्लिश किया गया था पहली बार? वो साल था ऑप्शन बी 1980 को। Total number of national park in Manipur, Manipur में कुल कितने नेशनल पार्क है? Option A 1। Who was the first governor of Manipur? Manipur के पहले गवर्नर कौन थे? वो थे ऑप्शन ए बी के नेहरू। वो त्रिपुरा के भी गवर्नर थे उस टाइम पे, जो एक साथ तीन स्टेट मार्ज हुआ था, मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा। तो वी के नेहरू थे उनके governor. Who was the last king of Manipur? Manipur के लास्ट किंग कौन थे? वो थे ऑप्शन बी बुद्धचंद्र सिंह। उसके बाद उन्होंने एमओयू साइन किया, इंडिया के साथ मार्ज हो गया ये कर Manipur. Total number of district in Manipur is, Manipur में अभी कुल कितने डिस्ट्रिक्ट है? Option C 16 district. Who is the first person from Manipur to receive the Padmashri award? Manipur के पहले पर्सन कौन थे जिन्होंने पद्मश्री अवार्ड लिया था या पद्मश्री अवार्ड से उनको नवाजा गया था? वो थे Ralengnao Khathing. When Manipur was unified with India? Manipur India के साथ यूनिफाइड कब हो गया? Option D 15 October 1949। In which year Manipur entered into a subsidiary alliance with British Empire? British Empire के साथ सब्सिडरी अलायंस में मणिपुर एंटर हो गया, वो साल कौन सा था? वो साल था ऑप्शन सी 1824 को। Which one is recognized as the state bird of Manipur? Manipur के स्टेट बर्ड कौन सा है? आप देख सकते हैं यहाँ पे इस बर्ड का नाम क्या है? इस बर्ड का नाम है नोंगयिंग।
Which one is recognized as state animal of Manipur? State animal कौन सा है मणिपुर के? वो है sangai. Who is the longest serving chief minister of Manipur? Manipur के लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर, सबसे लंबे टाइम तक चीफ मिनिस्टर कौन थे? वो है Okram Ibobi Singh. Which one is the highest peak in Manipur? Manipur के हाईएस्ट पीक कौन सा है? वो है option C Mount Tempu. In which district of Manipur the rare Indian species of plant Shirui lily is found? Shirui lily एक रेयर स्पीसीज है प्लांट के, वो मणिपुर के कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलता है इस प्लांट को? ये मिलता है उखरुल में। Which one is a natural limestone cave in Manipur? Manipur में एक केव है नेचुरल लाइमस्टोन से बना, वो केव किस नाम से जाना जाता है या इस चारों में से कौन सा केव है जो नेचुरल लाइमस्टोन केव से है मणिपुर में? वो है Hangkhui cave. Option A is the right answer. Veer Tikendrajit was hanged on, Veer Tikendrajit को फांसी दिया गया ब्रिटिश के द्वारा, कब? Thirteen August 1891। Manipur state was created by which act of parliament? Parliament के किस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा मणिपुर को स्टेट का दर्जा दिया गया? वो अमेंडमेंट था option D twenty seventh amendment act. The civil right activist, political activist, journalist and poet who is known as Iron Lady of Manipur. Manipur में एक लेडी है जो सिविल राइट्स एक्टिविस्ट है, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है, जर्नलिस्ट भी है, जिनको आयरन लेडी के नाम से जाना जाता है, वो कौन है? वो है Irom Sharmila Chanu. Which is the folk dance of Manipur? Manipur के फोक डांस कौन सा है? यहाँ पे जो चार ऑप्शन है यानी ढोल, नापू, पुंग चोलम, तो ये तीनों ऑप्शन है यानी ऑल ऑफ दिस। तो आज के लिए ये वीडियो इतना ही। यहाँ पे हमने मणिपुर स्टेट के जो सवाल है उसको कवर किया है। अगले वीडियो में हमने एक नया स्टेट लेके आपके सामने हाजिर होंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो thanks for watching and best of luck for your exam.